नमस्ते, कैसे हो आप? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। और मैं आज आपके लिए बहुत ही प्यारा आइडिया लेके आई हूँ। और मेरा ये आइडिया आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि मैं और भी अच्छे अच्छे आइडिया लाती रहूँ और आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलो चलते हैं अपने आइडिया की ओर।
आप देख सकते हो मैंने एक टी शर्ट का कपड़ा लिया है। ये पूरा पूरा टी शर्ट है। मेरे इस टी शर्ट की आस्तीन और सिलाई निकली हुई है और आप नहीं भी निकालोगे तो भी चलेगा। और अगर आपके पास टी शर्ट का नहीं हो तो कोई सा भी कपड़ा ले सकते हो। और उस कपड़े के बीचों बीच में एक कैंची की सहायता से छेद करना है, कट करना है और फिर इससे आपका पोछा बनकर तैयार हो जाएगा। और आप देखिए इससे किस तरह मैं पूरे घर में एकदम आसानी से साफ पोछा लगा दूँगी। तो और इसके लिए चाहिए एक वाइपर। और मैंने अभी ये बाल्टी ली है, इसमें पानी लेके आई हूँ और पोछे को डुबो के और उसको अच्छे से निचो देंगे, पानी सारा निकाल देंगे। और जो अपन ने बीच में कट किया था उस कट में वाइपर की डंडी को ऊपर से डाल देंगे। तो इस तरह आप भी डाल दीजिएगा और फिर उसको सेट कर देंगे इस तरह। फिर आप देखिए इससे एकदम साफ और आसानी से पूरे घर में पोछा लग जाएगा। देखिए कितना आसान है। और सर्दी में मैं इस तरह पोछा लगाती हूँ। जिस दिन मेरे को लगता है कि बैठ के लगाना चाहिए उस दिन मैं दो तीन दिन में बैठ के लगा देती हूँ। और इससे पलंग के नीचे भी आसानी से पोछा लग जाता है। देखिए मैं एक जगह पर बैठी हुई पूरे पलंग के नीचे पोछा लगा दूँगी। और ये पलंग तो थोड़ा ऊंचा है, इससे भी नीचा हो तो भी आराम से पोछा लग जाएगा। और आप देख सकते हो कितनी आसानी से पोछा लग रहा है। और आप एक बार इसको गीला कर कर पूरे कमरे में पोछा लगा दोगे और दूसरे कमरे में लगाते वक्त वापस गीला करके एक बार डाल दोगे, फिर पूरे कमरे में पोछा लग जाएगा। आप देख सकते हो इधर मेरे कंप्यूटर टेबल है, उसके नीचे भी आराम से पोछा लग गया है। और आपको मेरा ये पोछा लगाने का आइडिया कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you.